बुला घायल तो यहां हर एक परिंदा है मगर जो फिर से उड़ सका केवल वही जिन्दा है देखो जो आज का हमारा हमारी जो अपडेट है ऐससे दी गुरूप संपूर जानकारी उसके बाद डी गुरूप की कितनी वेटिंग लिष्ट और कैसे आएंगी ठीक है तो आज हम जब तक डी गुरूप की वेटिंग लिष्ट नहीं आएगी उससे पहले यह हमारी लास्ट अपडेट है दी के तो कल मैंने बहुत अच्छा ध्यन किया इसका सारी बाते आपसे point to point discuss करेंगे तो साथियों से निमेदन है कि ये वीडियो आप लाश तक देखना ठीक है क्योंकि कई चीज़े ऐसी होती है कि कोई चीज़ हमारे अनुकूल होती है तो वो हमें अच्छे लगती है अनुकूल नहीं होती है तो वो क्या करते हैं या तो कोमेंट्स करते हैं या वेर ऐसे भी अनावशिक भी और ये सोचना सही भी है क्योंकि इस डी गूरूप की जो अपडेट है साथियों ने इतनी बना दी कभी कटोप कभी सेफ स्कूर तो साथ तुम बच्चे भी सोचते हों कि हो सकता है यह केवल व्यू लेना चाहता है यह बात आपकी बिल्कुल सही है सोचना लेकिन फिर भी हम इस पर लगभग विस्तार से चर्चा करेंगे समय कम लेंगे लेकिन आप इसको पूरी देखा देखो सबसे पहले तो डी गुरूप की सभी को बता है लगभग तेरा जार छेसो स्टाउन पद है ठीक है जुआइनिंग मैं कह सकता हूं यहां जो जुआइनिंग है अब जुआइनिंग तो कम है लेकिन जो लिस्ट आई थ सब्सक्राइब तो उसके बाद यह कह सकते हैं कि लगभग तीन अजार बच्चों ने जो आइन नहीं कि आप उसके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे पहले तो हम यही मानते हैं कि यह दस जार नो सो स्टाउन अब बच गई कितने लगभग तेरा सो साट कि शोड़ सब्सक्राइब तो यह 2660 लगभग बच गई 2660 कंडिलेट ऐसे हैं जिनकी जुआइन अभी बची हुई है जिनका रजल्ट आना बाकी है ठीक है यह चर्चा बाद में करेंगे कि वह तीन अजार बच्चों ने जुआइन नहीं किया अब हम सबसे पहले जो लेटेस्ट जो लहां डेट है वो यह है कि जिन साथियों ने जुआइन कर लिया है उनके लिए एक तो कल जो है ओफिशियल एक आया था वो क्या ऐथा है एच आडी से कि उनकी सेल्ली के लिए कि जिन जिन साथियों ने जोईन कर लिया है मार्च से उनकी सेलरी स्टार्ट हो गई है तो यह तो खुशी की बात ही यह है ठीक है मार्च से उनको सेलरी मिलेगी थोड़ा सा विलम भी इसलिए होता है कि मैंने पहले बताया था कि फिलाल जो नोकरिया है वो NPS के उससे लगती है के साथ हैं तो उनको डिपार्टमेंट अलोट करने के लिए भी वोटल खोला गया है ठीक है अब बात करते हैं कि जो डी गुरूप है देखो डी गुरूप है ज्यादा लंबा समय ने खिचेंगे डी गुरूप की वेटिंग लिष्ट के बारे में जिकर करते हैं एक तो मैं आ सकती है कल भी आ सकती है और विदिन एक वीक में भी आ सकती है तो इस पर जड़ा सो परशेंट का दावा नहीं करेंगे पर वेक्टिंग लिष्ट बहुत जल्दी आने वाई है मैं तो यही सोचता हूं कि साइद आज जो डी गुरूप की जो जानकारी है जो वेक्टिंग ल सत्रा सो बच्चे तो वो मेरे ख्याल से मिस्प्रिंट हो गया था वो सताइस सो बच्चे क्योंकि अप्रोक्समेटरी चबीस सो साथ को 2700 बच्चे है जिनका रजल्ट आना है अभी बचा हुआ है ठीक है अच्छा यह यह तो सभी को पता है पिचानों में से आएगा तो इस में जड़ा समय खराब ली करना में 2660 बच्चे तो यह है जिनकी वेटिंग लिस्ट तयार है वो तो कभी भी आ सकती है दूसरी बात यह है कि लगबग अठाइस सो से तीन अजार बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने जवाइन नहीं किया क्यों जवाइन नहीं किया इसके बारे मे कोंई है उनमें बच्चे चले यह ऐसे वे बहुत ऐसे बच्चे क्षा यह अच्छिन बच्च्छे हैं तक रूउजा यह शीन पर बच्चे करने वाले जो सकती है तो तो और गुलूप दोजाराटारा कि है 2018 में 18000 पत्ते सबी को बता है ठीक है तो कल एक ओफिशियल जो शर्कोलर आया है यह कह स़ते हो कि push in the Community सthe hasaki 2018 की बर्ती में यह पुछा गया है का पढ़ना कल मैंने पढ़ा है कि 2018 की बर्ती में यह पुछा गया है कि किस 4 इंट्री में क् लिखते हैं पर हाँ जहां तक कन्फरम है दो जारा ठारा की जो चार अपॉन दो जारा ठारा यह यह आड़ाइजमेंट नंबर था उसका कल मैंने वो 39 पठा था तो यहां कटेगरी वाइज पुछा गया क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो डी गुरूप को छोड़ कर च हर कटेगरी के निकल गए हैं बहुत अच्छी पोश्ट पर चले गए हैं टीचिंग और नोन टीचिंग के बहुत बड़े-बड़े पद हैं जहां यह बच्चे चले गए हैं तो वो कन्फरम डाट्टा तो आया नहीं है बाकि कल का ही यह नोटीस है मैं आपको सच बदाता ह किया मैं जो डी ग्रूप है डी ग्रूप दो औहरा आठाना की बात करें तो ESP है ESP मैं कहूं कि भई एसपे कि सीट ठाली है पंत सो चोडा यह एकजट भाग मैसके पान सो पलसbat लिखता हूं ठीक है 500 पलस मृष्ठ यहां ESP के कंडिट यहां प्द लिखता ह है और लगभग तो पीडवलूडी दो जिव्यांग बच्चे हैं उनमें सभी 300 बच्चे वहां पद रिखते हैं यह तो बिल्कुल एकुरेट डाटा है पीडवलूडी के बच्चे क्या है जो दिव्यांग साथी होते हैं वो बड़े इंटलिजेंट होते हैं तो वो टिचिंग लाइन में नि निकल गए जर्नल के बहुत बच्चे यहां तो जारा ठाटान से निकल चुकिए हैं तो यहां जो है यह जो पदरिक्त हो गए हैं तो यह शीट डी गुरूप की खाल निमानी जाएंगे उसके बाद जब हम बात करते हैं कि वह जब डिपार्टमेंट ने बॉर्डों को निक पद रिखते हैं इन इन पदों को छोड़क है डी और ऐसी जो भी प्रोसेजर में भड़ते हैं इनको छोड़कर कितने माद रिखते हैं तो लगबधा क्का आ जाए क्योंकि समय नहीं है अब आगे बात करते हम रेखो तीजिटी का रजलत आएगा तीजिटी का जो रजलत आएगा ठीक है तो तीजिटी का रजल पिचेत्तर एक तारीस है पिचेत्र पिचेत्र इतने कंडिरेट हैं तो कुछ बच्चे तो डी गुरूप में उन्होंने जोईन कर लिया है अच्छा उसके बाद हम बात करते हैं कि लगबग सी गुरूप की सी गुरूप की लगबग चपन स्टाउन गुरूप ही में माल लो बाकी तो छोड़ दो ठीक है अलांकि और भी टेक्निकल बच बच रहे हैं कई अक्जाम बचे हुए हैं लेकि चपन स्टाउन टैन प्लस टू का है तो यहां जितने भी बच्चे लगवग सोड़ा जार बच्चे हैं तो जादा नहीं तो पांच साथ अजार बच्चे तो मालते हो जो यहां डे गुरूप में जिन्होंने जोईन कर लिया है क्योंकि यह बच्चे इनका एक्जाम होगा तो कित देखो यह तो इसमें तो समय जाता लगेगा अब यदि हम बात करते हैं कि Ssc जड़ी कर जलताने वाड़ा उसमें दो जरपद बढ़ा दिये हैं तो आगर मैं कहूं कि बच्चे वहां जाएंगे तो मेरे ख्याल से है याना के बच्चे ससी जड़ी में जाना पसंद नहीं कर हैं अब हम बात करते हैं देखो विल्टिंग लिश्ट की तो यह चीज जो है यह सिस्टम इससे हम जोड़ सकते हैं डेग्रूप से सबसे पहले बात तो यह बताई मैंने आपको कि जो लिष्ट आणी है जो लिष्ट आणी है वो मेरे ख्याल से जहां तक मैं समझ सकता हूँ कि वो जो लिष्ट है 2660 की पहले आईगी ठीक है 2660 की पहले लिष्ट आईगी जो ये जो लिष्ट आई थी यहां जो भी कटोफ गई है यदि मैं कहता हूँ मेरे अध्यन से मैं कहता हूँ कि यह जो पहले लिश्ट में इसमें दो नमबर कम जाएगी जैसे 77 जर्नल है तो 75 का होगा जर्नल में ठीक है हो सकता है कि छिंतर पे जाए एक नमबर कम जाए पर मैं केवला अध्यन बता रहा कि मैं इसको दो नम्बर कम लगता हूँ फीक है यह भी होशता है कि जिन बप्चों ने जुवाएं नहीं किया नेको मिला की में निकाला सक्ते हैं यह सोपरस्ट सकते हैं कि मिलाएंगे या फिर अलग बनीताने निकालेंगे पिर थोड़ा सा समय लेंगे और यह समय लेंग तो इसके अंदर अंदर पूरे सी ग्रूप को किलियर करेंगे क्योंकि 56 का एक्जाम इनकी डेट आ गई है पांच शे अगस्त आ गई है तो रजल्ट तो बहुत जल्दी ज्यादा ज्यादा दो दिन में कम्पूट रहे जमाने आजकल तो बैतर गंटे में 40 गंटे में पर ये लिश्ट तो आपकी बहुत जल्दी आने वाली है और मैं इसमें 2 नंबर कम मानता हूं कि बैए 2 नंबर कम हर क्टेग्री में 2 नंबर कम जाए जिक उसका रिजन है उसका जो कारण है वो यही कारण है कि जो ये लिश्ट निकाली थी ये वो बच्चे थे जो में में से रजल्ट आएगा तो बिना पांच नंबर के जबाएगा तो दो नंबर तो कट आप निच्छे आनी चाहिए और आएगी मेरे ख्यास ठीक है अब सुनों अब हम बात करते हैं कि यह जो बेटिंग लिश्ट है यह कैसे बढ़ेंगी यह वेटिंग लिश्ट कैसे ब क्योंकि TGT के इंडिलजेंट वच्चे वते हैं और तीन जारी जिन्हों ने जुआई नहीं किया तो हो सकता है यह चार आजार की यह पहली यह तो जैसे कटेगरी में तो यह कह सकते हैं में क्वालिफाई 38 पे है और उसमें 95 में से कितना है 47.5 कितना है ठीक है तो वो जर्नल में है तो यहां जो है जो मीनिमम जो मार्क्ष है अड़ा इस वाला, इसवी में तो और वैसे इसपी के स्पोर्ट पर संजह होता है वह तो लगबग जाते रहते में सब कहीं कि पोष्ट नेकरते पीड़्वी कटों नीचे जाएगी और आब हम बात करते हैं कि एक बार जब दी गृप यह new recruitment निकलेगा या फिर कोई notice आएगा उसके बाद इनको include किया जाएगा डारेक्ट इनको नहीं जोड़ा जाएगा ठीक है उसके बाद लगवग 56 गुरुप है इसका exam होगा तुरंद रजलत आएगा इनकी जोइनिंग होगी तो यहां बहुत बड़ी लिष्ट बड़ेगी तो कम से कम मैं मानता हूँ कि लगवग चार लिष्ट निकलेंगी अर्याना पुनिस्की तो आज तक भी निकल रहे हैं 2020 कि तीन साल होगी लगाता निकलते तो यह चार लिष्ट जो निकलेंगी यह विधान सबाचुनाओ से पहले पहले निकलेंगी confirm निकलेंगी और मैंने लगब दो तीन वीडियो में यही बताया है कि 56 वाड़े बच्चे जिस दिन जुआइन करेंगे उस दिन जिसके 65 पलस नंबर है वो डी ग्रूप जुआइन करेगा और जिसके 65 पलस नंबर है इसका मलद उसने 70 कुशन ठीक किये हैं और 70 कुशन ठीक करने वाड़ा यहां तक बेट नहीं करेगा वो किसी और बरती में 100 परशेंट निकल जाएगा ठीक है और इसमें से एक और जो मेजर कार्ण यह है कि इंटेलिजेंट जो बच्चे हैं वो केवल डी गुरूप की बेटिंग का इंतजार नहीं करेंगे इतने प्रकार की भरतिया है अब जैसे सी गुर जरूरी नहीं है कि वो चार गुणा में हो सकता है कि यह जो डी गुरूप वाले बच्चे हैं यह सीटी प्री में इनके अच्छे नंबर है जो पिचाण में से कटो बनेगी तो बहुत से बच्चे उसमें साम्मील होंगे बहुत से बच्चे वहां से निकलेंगे ठीक है तो यहां से बहुत से बच्चे निकलेंगे बहुत से बच्चे निकलेंगे और तो यह लेकिन मैंने जू अध्यान किया है ने बताया है कई बार कोमेंट्स में यह आता है कि यह मोटीवेशनल के लिए बनाईवी वीडियो है इस तरह कि कई प्रकार के हैं तो बैसाथियों से निवेतन हैं लग भग तो यह सुद्धा ऐसे ही होने वाड़ा है और बाकी यदि आप नहीं भी मांते होता है जो लाइक प पर यह इतना जरूर कमगा कि यह जो सतर शे असी दिन है यह तुम्हारे लिए बिल्कुल बहुत ही इंपोटेंट दिन है बहुत ही आपके जीवन यह लगा लो कि इन सतर असी दिन में जिस साथी ने मेहनत कर ली उसका जीवन बदलने वाड़ा है से गुरूप है डी पर इतना अनिवारी है कि सतर से असी दिन सभी साथियों के विसेसकर हरियाना के जितने भी युवास आती है उनके लिए यह बहुत ही बैस्ट दिन है इसमें यदि आप एक घंटा भी खराब करते हो अनावश्य के गंटा भी खराब करते हो कम से कम आठ से दस गंटे यदि आप नहीं पढ़ते हैं यह तो ज़्यादा बता दिया मना आईएस बन जाए आठ से दस गंटा में पर चुकि हमारी सोच यह है कि हमें नोकरी एक नोकरी लेनी है एक पद हमें भरना है इसलिए हम आठ से दस गंटा पढ़ना पड़ेगा चा सब्सक्राइब करें इस तरह से अपने आपको व्यस्त करो कि हम सतर से आसी दिन में हम अपने जीवन को बदल सकें चाहिए वह चपन स्तावन गुरुप हो जए एक दो हो जब कोई भी हो सतर से असी दिन बहुत ही जड़ा वेकंस आनी है आपका सेलेक्शन होना है और केवल इस इंतजार में मत रहो कि वही कभ ये चपन स्तावन के लिए रोता है और कभी ये सारा सिस्टम होता है और फिर हमारा सेलेक्शन हो ये सेलेक्शन तो आपका स्षोर और सटेइन है मैं सकता है ये वेट चार-पांच मनने का हो सकता है लेकिन 65 पलस वाड़ा यहां जोइन करेगा टी ग्रूप में और यह भी मेरा विश्वास करो यदि आपने सब्सक्राइब करना इसको सेर करना ठीक है और अगर आची ना लगे तो मत करना मनजिले उन्हें मिलती है जिनमें जान होती है और पंखों से कुछ नहीं होता होसलों से उड़ान होती है धन्यवाद सभी साथियों को बेश्टोप लग राम रहा हुआ हुआ है